Good morning students, this is question number 2 of exercise 11.2 based on the same topic that is construction of tangent to a circle. So question number 2 है बच्छोब, construct a tangent to a circle of radius 4 cm. यहां पर आपको construct a tangent का है, मनब एक tangent ड्रा करो, हम बारवाले पॉइंट से वैसे दो सर तेंजन ड्रा कर सकते हैं, but here it is written as, construct a tangent to a circle of radius 4 cm from a point, from a point on the concentric circle of radius 6 cm and measure its length. So बच्छोब, सबसे पहले आपको word concentric क्या होता है, यह जानना है. So concentric circles, two circles with same center, वो circle जिनका center same होगा, they are called concentric circles. अब एक जो अंदर वाला है, वो 4 cm का है, और बाहर वाला जो है, वो 6 cm का है, with same center O. तो O से 2 circle, 4 cm और एक और 6 cm का, अब question क्या कह रहा है, कि जो 6 cm वाला है, वहाँ पर एक point लीजिए, P रखा हमने इसका नाम, उस point से बाहर वाले, इस अंदर वाले circle पर tangent ड्रॉख करें. So इस बाहर वाले circle पर एक point लेना है, उस वाले point से अंदर वाले circle, जो 4 cm का circle है, उस पर tangent ड्रॉख कर लें. So बच्चो process तो वही है, procedure वही है आपका, जो आपने पिसले question में किया था, सबसे पहले, आप इस OP को join करेंगे, ठीक है, पहला हमारा काम ही होता है, कि OP को join करो. So यह हमने join किया पहला step, अगला step क्या होता है बच्चो, अगला step होता है, इस OP का perpendicular बैसे draw करना. OP का perpendicular bicycle, means दो equal parts में divide करना, तो O पर compass more than half खोलना है, OP से उपर भी आप, और आप डावर्ड भी आप लगाएंगे, फिर P पर compass, उपर आप और नीचे आप, आप इन डोनों आप, जो आपको join करेंगे, और आपके पास एक, यह बैस्टर ट्रो किया हमने, इसने OP को cut किया, उसक कि M पर compass रखना है, O तक खोलो compass को radius या P तक खोलेंगे, क्योंकि M O और MP equal parts है, अब M पर compass एक और सर्कल बनाएंगे, और देखेंगे, वो वाला सर्कल, इस अंदर वाले सर्कल को कहा कहा कट कर रहा है, यहां कर रहा है, और यहां कर रहा है, इसका नाम रखेंगे हम, ठीक है, इनका नाम रखेंगे A, और यहां रखेंगे B, फिर आप क्या करेंगे बच्चो, M, P को A के साथ जोड़ेंगे, और P को B के साथ आप जोइन करेंगे, P A और P B को हमने जोइन किया, तो हमें दो टेंजन मिलें, एक, आपको A की चाहिए था, तो P को A के साथ जोइन कर सकते थ two tangents from an external point जो हम करेंगे जो ठीक है to a circle तो अगर इनकी length मेजर करनी है आपने आप तो आप O को A के साथ जॉइन करेंगे हम लिखेंगे जोएन स्टेप सफ करेंगे इनको जैसे आपको पहने कुशन में रिखवाया है अब हम इसका देखेंगे कि मेजर आप लेंट आप जो इसका पी ए ठीक है मेजर इस लेंट तो जॉइन करेंगे आप और तो ओए हो जाएगा पर्पेंडिकुलर टू पी ए फिर इन राइट राइंगल ओए पी पाई पी जी टी लेंगे आप ठीक है पीजी टी के बाद आपका आएगा OP का square is equal to OA square plus PA square तो OP आपका कितना था 6 cm 6 का square equal to 4 का square plus PA square that is 36 minus 16 equal to PA square 36 minus 16 कितना हैगा that is equal to 20 20 का root लगेगा PA तो 2 root 5 cm आपका length of tangent आजाएगा 2 root 5 36 minus 16 20 है 20 का root अगर बच्चों अपने steps भी लिखने हैं steps of construction क्या करेंगे आप सबसे पहले draw a circle dot true concentric circles with center of radius 4 cm and 6 cm respectively yesterday second take a point P on the concentric circle with radius 6 cm ठीका फिर जोइफगा for joint OP draw the perpendicular backstroke OP with MS center draw a circle with radius MO or MP intersecting the inner circle at A and B join PA and PB we get the required tangents कर दो कजड़ा कार्ड़ कर दो